नमस्कार दोस्तो, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल महा इंदर जाल में दोस्तो आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सपने में बिच्चु देखने का क्या अर्थ होता है देखे दोस्तों सपने में बिच्चु देखने के अर्थ शुब और अशुब दोनों ही हो सकते हैं और यह निर्भर करता है कि आपको सपने में बिच्चु किस रूप में और किस अवस्ता में दिखाई दिया है यदि आप सपने में बिच्चो को देख रहे हैं और आपको किसी रंग का एहसास नहीं हो रहा है तो यह एक अच्छा सपना माना जाता है इसका अर्थ होता है कि निकट भविश्य में आपको जिम्मेदारिया मिलने वाली है आपको किसी भी चीज का मुख्या बनाया जा सकता है यानि आपकी शक्ती बढ़ने वाली है इसका एक अर्थ और ये भी माना जाता है कि आपका निकट भविश्य में पर्मोशन होने वाला है आपको तरक्की मिलने वाली है यदि आप नोकली करते हैं और आप पर्मोशन के नजदीक हैं और आप सपने में बिच्छो देखते हैं तो इसका अर्थ होता है कि निश्यत रूप से बहुत जल्दी आपका पर्मोशन होने वाला है सपने में बिच्छो देखने का एक अर्थ और भी माना जाता है और वह यह है कि यदि आप किसी मुकदमे में भाग ले रहे हैं यानि आप कोई मुकदमा लड़ रहे हैं तो आपको उस मुकदमे में विजय प्राप्त हो सकती है यदि आप किसी युद्व में भाग ले रहे हैं आप किसी के साथ लड़ाई कर रहे हैं तो आपको उस लड़ाई में विजय प्राप्त होगी ऐसा माना जाता है यानि लड़ाई में और मुकदमे में आपको विजे मिल सकती है यदि आप सपने में बिच्छू जेखते हैं जोती शास्तर के नुसर ऐसा माना जाता है यदि आपको सपने में बिच्छू काट रहा है तो यह एक अच्छा सपना नहीं माना जाता है यह एक अशुब सपना माना जाता है सपने में बिच्चो को काटने का मतलब है बिच्चो का काटने का मतलब है कि आपको निकट भविश्य में कोई नुकसान होने वाला है कोई हनी होने वाली है आपकी आर्थिक होनी भी हो सकती है या आपकी किसी और शेत्र में हनी भी हो सकती है तो आप साफधान रहे हैं यदि आप सपने में काला बिच्चु देख रहे हैं तो यह एक अच्छा सपना माना जाता है सपने में काले बिच्चु को देखना अच्छा माना गया है जोती शास्तर के नुसार निकट भविशे में आपके साथ शुब घटनाएं होंगे लेकिन यती आप सपने में सफेद बिच्चो को देखते हैं तो यह अच्छा नहीं माना जाता है सपने में सफेद बिच्चो को देखना अशुब माना गया है सपने में सफेज बिच्चो को देखने का आर्थ है कि निकट भविशे में आपके साथ कुछ समस्या हो सकती है आपको किसी दुरगटना का सामना भी करना पड़ सकता है आप साथान रहे हैं तो दोस्तो ये हमने सपने में बिच्छो को देखने की विभन परिस्तितियों के बारे में आपको बताया दोस्तो यदि हमने कोई परिस्तिति छोड़ दी हूँ तो आप कमेंट के माद्याओं से हमारे से हो सकते हैं हम आपके सभी प्रश्णों का उत्तर देने का पूरा-पूरा प्रियास करेंगे दोस्तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तो यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले इस वीडियो के नीचे के लाल रंग का बटन है सब्सक्राइब का आप उस पर जरूर किलिक करें और साथ में बेल के आइकन को जरूर दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो अपने चैनल पर डालें वो आप तक पहुँच जाए इस वीडियो का आपने अंद तक देखा इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार